Learning market with Manish में आज की वीडियो में हम एसबीआई का रिजल्ट एनालिसिस डिस्कस करेंगे। जस्ट अभी थोड़ी देर पहले इनका video publish sorry result publish हुआ है और मैं भी बोर हो रहा था, मैं नींद जल्दी खुल गई। यहाँ पे अभी सुबह कितना बज रहा है, सुबह छः के आसपास बज रहा है। मैं नींद खुल गया क्योंकि टाइमिंग तो अभी भी वही इंडिया वाला ही एडजस्टेड है, तो मैं सोचा चलो वीडियो बना दूँ। एनालिसिस वीडियो जो है वो कल आएगी, संडे जो बेसिकली जो सेक्टर आउटलुक पब्लिश होता था तो उसके संग मैं मर्ज कर दूंगा, chart analysis sector analysis merge कर दूंगा संडे की वीडियो में, बिकॉज इस वीक फ्राइडे वीडियो पब्लिश नहीं हो पाई, तो कोई बात नहीं, उसको मर्ज कर लेंगे हम लोग। तो इसमें हम लोग रिजल्ट एनालिसिस डिस्कस कर लेते हैं। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि एसबीआई का जो बुक का साइज़ है बहुत बड़ा है, मतलब नंबर्स रीड करने में डिफिकल्टी होती है, उतना बड़ा बुक साइज़ है। क्योंकि अब अब इनका रिजल्ट शायद करोड़ में नहीं अरबों में डिस्क्लोज करना पड़ेगा, क्योंकि करोड़ में तो अभी एक लाख करोड़ के पार चले गए तो बोलने में भी दिक्कत होती है। बट ओवरऑल अगर हम देखें तो रिजल्ट में बैंकिंग में, सारे बैंकिंग में एक ट्रेंड क्लियर देखने को मिला है। ट्रेंड क्या देखने को मिला है कि आप मोटा मोटी ये समझिए सब में कैपिटल एडुकेसी डिक्लाइन हुआ। अब उसका मेन रीज़न ये हो सकता है कि आरबीआई ने आईसीसीआरआर बढ़ाया था, मतलब इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो जो बढ़ाया था उसका इंपैक्ट इस क्वार्टर में पड़ा है। अभी इन लोगों ने डिसकंटिन्यू कर दिया है आईसीसीआर, तो नेक्स्ट क्वार्टर में शायद वो कैपिटल एडुकेसी थोड़ा सा बेटर हो जाएगा। एनपीए सारे बैंक्स में इंप्रूव हुए। अब इसका दो कारण हो सकता है, एक तो ये कि जो नए डिफॉल्टर्स हैं वो डिफॉल्ट नहीं हो रहे हैं, एंड जो डिफॉल्ट हो भी रहे हैं ना वो मोस्टली गवर्नमेंट एश्योर्ड जो या गवर्नमेंट बैंक्स बैक्ड जो लोन्स थे, जैसे मुद्रा लोन्स वगैरह हो गया, उनमें थोड़ा सा अभी फ्रिक्शन आ रहा है, बट उनको भी अभी ये लोग डिफॉल्ट डिक्लेयर नहीं कर रहे हैं। बट हाउएवर फिर भी अगर आप देखेंगे तो एनपीए में ओवरऑल इंप्रूवमेंट आया है, एंड अगर एनपीए में ओवरऑल इंप्रूवमेंट है तो उसमें वैसे कोई दिक्कत की बात भी नहीं है। इशू आ रहा है दूसरे फ्रंट पे। दूसरा फ्रंट क्या है? प्रॉफिटेबिलिटी के फ्रंट पे। प्रॉफिटेबिलिटी के फ्रंट पे कैसे? देखिए क्या होके रखा है कि जैसे आर आ, मतलब रिजर्व बैंक ने रेपो रेट बहुत दिन से फ्रीज कर दी है, राइट। तो अभी काफ़ी छः महीने ऑलमोस्ट हो गए, हमारा रेट उसी लेवल पे स्टिक है। तो लोन्स के जो रेट हैं वो आपको जिस रेट में आप दे रहे थे उसी रेट में आप दे रहे हो। डिपॉजिट्स के rate over a period of time धीरे धीरे बढ़ गए हैं, तो करते करते अब सेवन परसेंट के आसपास सब में एफडी इंटरेस्ट रेट आ चुका है सारे बैंक्स में ऑलमोस्ट। उसके कारण प्रॉब्लम कहाँ पे खड़ी हो जा रही है कि अच्छा आपके एम्प्लॉय सैलरी, ऑपरेशनल कॉस्ट ये सब बढ़ गया, इंटरेस्ट जो आप पहले एक्सपेंड करते थे वो बढ़ गया, एंड कंपटीशन का मार्केट ऐसा है कि आप पॉइंट जीरो वन परसेंट भी एक्स्ट्रा रेट किसी से चार्ज नहीं कर सकते, बिकॉज आपसे आप नहीं दोगे तो ठीक है मैं दूसरे बैंक से ले लूँगा, वो अलग कंसेप्ट अभी चल रहा है।
एंड डिपॉजिट पे भी आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है ताकि लोग आपके पास डिपॉजिट रखने आए। एंड डिपॉजिट अगर सात परसेंट पे लोग रखने आ रहे हैं तो कितने लोग दस दस साल की एफडी ब्लॉक कर दे रहे हैं, तो वो क्या है दस साल के लिए आपका वो रेट ब्लॉक हो गया, बट लोन का इंटरेस्ट रेट तो फ्लक्चुएट होते रहेगा। तो वहाँ पे एक थोड़ा सा दिक्कत हो गया, इसीलिए सारे बैंक में प्रॉफिटेबिलिटी की इशू आई है। अब काफ़ी लोग बोलेंगे सर देखो Banknifty तो लास्ट कुछ दिन में हज़ार पॉइंट रैली कर गया, आप क्या बोल रहे हो Banknifty ख़राब कर रहा है। Banknifty और बैंकिंग रिजल्ट्स को जर्सी एक संग मत जोड़िए। एंड चार हज़ार पॉइंट गिर के कोई हज़ार पॉइंट रैली कर जाए, फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड से फोर्टी टू टू हंड्रेड तक कोई टूट के हज़ार पॉइंट रैली कर जाए तो उसको आप रैली बोलोगे या रिट्रेसमेंट बोलोगे, वो आपका जजमेंट है, वो आपका एक्सपीरियंस बताएगा कि आप क्या स्टेटमेंट देते हो, ठीक है। तो forty six two hundred four hundred जो हमने हाई लगाया वहाँ से हम ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड पॉइंट्स टूटते हैं, दस परसेंट टूटा Banknifty वहाँ से। तो आपको समझ में आना पड़ेगा कि यस कुछ तो चेंजेस हुए हैं, स्ट्रक्चरल चेंजेस जो नॉर्मल में नहीं दिख रहा है, बट एक्चुअली हुआ है तभी Banknifty ऊपर से दस परसेंट करेक्ट हुआ, नहीं तो क्यों होता फिर, ठीक है। तो ये सेम चीज़ अभी एसबीआई के रिजल्ट में भी रिफ्लेक्ट कर रही है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ, आपको थोड़ा समझ में आएगा उससे बेटर। और उसके बाद हम देखते हैं, इनके नंबर्स इतने बड़े हैं कि आ, <laughs> बहुत जूम करके दिखाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, अब काफ़ी लोग बोले सर स्टैंडअलोन या कंसोलिडेटेड देखें। देखिए आप जैसे जो Nifty में पी जो निकालना होता है, जो Nifty का पी निकलता है वो कंसोलिडेटेड नंबर्स पे निकलता है, बट अगर बैंकिंग की बात कर रहे हैं तो कोर बैंकिंग का ही फंक्शन देख लीजिए, ज़्यादा बेटर होगा। तो स्टैंडअलोन देखना ज़्यादा बेटर होता है, क्यों और ऐसे भी एसबीआई की जो सब्सिडरीज हैं वो बहुत बड़ा बिजनेस नहीं करती हैं, मतलब बिजनेस उनका भी ठीक ठाक है बट बहुत बड़ा बिजनेस नहीं है कंपेयर टू इसका एक्चुअल बैंक वाला बिजनेस। वेयर एज वही बाकी जो बैंक्स हैं उनमें उसका सिग्निफिकेंट इंपैक्ट रहता है। बट आईसीआईसीआई बैंक और एसबीआई केस में इनका कोर बैंकिंग ऑपरेशन जो है वो ज़्यादा बड़ा है कंपेयर टू उनके एंसिलरी प्रोडक्ट्स। ऑल्दो जितने भी <laughs> ब्रांच मैनेजर्स हैं एसबीआई के, सबको यही रहता है कि सर हमारा तो अदर प्रोडक्ट्स बेचने का ज़्यादा टारगेट है आज के डेट में, क्योंकि बैंकिंग तो चल ही रहा है, वो अब अदर प्रोडक्ट्स में ही ज़्यादा बेचने का फोकस चल रहा है, बट वो तो ठीक है, बैंकिंग को ग्रोथ चाहिए तो क्या करेंगे। अब नंबर्स पे आते हैं। चलिए, अगर आप नॉर्मल टर्म्स में देखेंगे इंटरेस्ट अर्न, तो इंटरेस्ट अर्न वाला जो पोर्शन है वो आपका रफली थ्री एंड हाफ परसेंट के आसपास ग्रो किया है। थ्री एंड हाफ भी परसेंट नहीं बोलेंगे, फोर परसेंट तक आप पकड़ लीजिए। Interest on balances with RBI या इंटरेस्ट ऑन क्या नाम है इसका, वो ये सब जो कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, आरबीआई के पास जो बैलेंस है उसके ऊपर या इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट, ये सब इनका ठीक ठाक आया है। तो अगर आप ओवरऑल नोटिस करोगे एंड फिर उसके बाद अदर इनकम में थोड़ा डिक्लाइन किया है, तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो एक लाख आठ हज़ार करोड़ से इंक्रीज होके एक लाख बारह हज़ार करोड़ आया है टोटल इनकम, मतलब रफली फोर परसेंट का ग्रोथ है लास्ट क्वार्टर से।
अब इसको अगर अच्छा दिखाना होगा तो आप सेम पीरियड लास्ट ईयर से दिखाओगे, बट मैंने बहुत बार समझा दिया है कि बैंकिंग का क्यों हम क्यू ओ क्यू देखते हैं, क्योंकि ये आटा चावल दाल और सब्जी बेचने वाली कंपनी नहीं है। बैंकिंग और आईटी ऐसी कंपनीज है जिनका कस्टमर रिलेशन लंबा चलता है, तो लंबा चलने वाला में हमेशा क्यू ओ क्यू देखेंगे। तो क्यू ओ क्यू में चार परसेंट ग्रोथ इतने बड़े बुक साइज में ठीक माना जाएगा, लेकिन उसके लिए क्या है, अब मार्केट इसको क्या तोड़ फोड़ के रिवॉर्ड नहीं करता है इसके लिए कि आपने इतने बड़े बुक साइज में चार परसेंट ग्रो किया तो ठीक है, नॉर्मल ग्रोथ है। यही अगर इतने बड़े बुक्स में आठ नौ परसेंट ग्रोथ होता तो होता कि हाँ बहुत अच्छा रिजल्ट है, बट चार पाँच percent is like average result, बहुत बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा खराब भी नहीं है। इशू आएगा आपको देखने में इंटरेस्ट एक्सपेंस का। इंटरेस्ट एक्सपेंस देखेंगे तो 57,000 करोड़ से बढ़ के 62,000 करोड़ हो गया, मतलब 5,000 करोड़ का इंटरेस्ट एक्सपेंस बढ़ गया है। 4,000 करोड़ का आपका रेवेन्यू बढ़ा है, ध्यान रखिएगा ये चीज़। 5,000 करोड़ का एक्सपेंस आपका बढ़ गया है, मतलब वो जो डायलॉग है ना कि 35 लाख का तो हमारा इन्वेस्टमेंट था और 36 लाख लॉस कैसे हो गया, वही चीज़ यहाँ एप्लीकेबल है कि 4,000 करोड़ का आपका रेवेन्यू बढ़ा है बट इंटरेस्ट एक्सपेंस आपका बढ़ गया है 5,000 crore. Plus other operating expenses अगर आप देखेंगे तो ये भी 5,000 करोड़ बढ़ गया है। यहाँ पे कैच है, यही समझना दिक्कत है कि एम्प्लॉय कॉस्ट आपके थोड़े बहुत बढ़ गए हैं, अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बढ़ गए हैं। यहीं पे रियल गेम हो गया, दस हज़ार करोड़ का एक्सपेंसेस बढ़ गया आपका, तो टोटल एक्सपेंडिचर दस हज़ार करोड़ बढ़ गया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो लास्ट क्वार्टर आपका था पच्चीस हज़ार करोड़ रुपया, वो अब आ गया है उन्नीस हज़ार करोड़ रुपया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है वो छः हज़ार करोड़ रुपया डिक्लाइन कर गया है लास्ट क्वार्टर से। प्रोविजंस वगैरह तो ठीक है, चलिए वो तो बैंक का मन है जितना उसको बनाना है। प्रॉफिट एंड लॉस अगर आप देखेंगे तो लास्ट क्वार्टर था sixteen thousand eight hundred eighty four crore, इस साल इस क्वार्टर है चौदह हज़ार तीन सौ तीस करोड़। अगर इसको आप से, अ, मतलब क्यू ओ क्यू भी दिखाएंगे तो आपका प्रॉफिट बढ़ के आया है रफली सात आठ परसेंट, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो प्रॉफिट आपका बहुत ज़्यादा डिक्लाइन किया है। ये मार्केट को बहुत अच्छा शायद ना लगे, ठीक है। अब काफ़ी लोग बोलेंगे सर कल तो मार्केट में एस बी आई चार परसेंट बढ़ गया, आपने बोला था रिजल्ट ख़राब है। एक्सिस भी बढ़ा था, 960 से 1000 तक शूट कर गया, फिर 970 आ गया। तो वो तो आपको चिपकाने के लिए तो बाउंस देगा ही ना ये। अगर आप नॉर्मल सोच लोगे हाँ रिजल्ट खराब है मतलब ये टूटेगा, अगर नॉर्मल टूट गया तो ठीक है टूट गया, बट अगर नहीं टूटना है वो पहले बाउंस कराएगा, आपको चिपकाएगा, हाँ हाँ जितने एनालिस्ट थे सब गलत थे, रिजल्ट तो बहुत अच्छा है, चिपका दिया, फिर वापस नीचे ले आया, अब लोग कर लो जो करना है, तो वो हो गया। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे ईपीएस लेवल पे भी बहुत स्ट्रॉन्ग डिक्लाइन है, उन्नीस रुपये ईपीएस से सोलह रुपये ईपीएस आ गया है। इसको मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव फैक्टर लेगा। आप देखिए कोई भी स्टॉक की वैल्यू होती है पीई रेशियो के बेसिस पे, राइट। इसका पीई रेशियो ऑलरेडी बहुत कम है एंड इसकी अर्निंग्स भी कम आ गई है, तो इफेक्ट आएगा।
हो गया। अब percentage of share held with government, basically 57% government own करता है, तो फ्री फ्लोट मार्केट में कम है, और 57% ये हुआ, अब बच गया 35-36% तो होगा एफ आई आईज और डी आई आईज के पास, नॉर्मल पब्लिक के पास थोड़ा बहुत परसेंटेज होगा, तो बहुत असर शायद ना पड़े। लेकिन जो सबसे इंप्रूवमेंट का पॉइंट है वो एनपीए में इंक्रीज है। एनपीए आपका जो इंप्रूव हुआ है वो बहुत अच्छा है, 2.76 से डिक्लाइन होकर 2.55 आया है, तो ठीक है, मतलब एनपीए में इंप्रूवमेंट आया है। एंड कुछ कुछ तो दिख रहा है कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स में भी रिकवरी हुई है, क्योंकि 91,000 करोड़ से 87,000 करोड़ पे आया, मतलब 4,000 करोड़ की रिकवरी एनपीए एसेट से भी हुई है, तो ठीक है, एक तरह से अच्छा ही नंबर्स आपको दिख रहा है। एंड ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो रिटर्न ऑन एसेट भी डिक्लाइन किया है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी डिक्लाइन किया है एंड ईयर ऑन ईयर भी डिक्लाइन किया है। इसको देखते हैं मार्केट कैसा लेगा। ओवरऑल लास्ट ईयर से इंप्रूवमेंट है, बट इस साल तो दिक्कत है, अभी काफ़ी डिक्लाइन ही किया है, तो देखते हैं कैसा रहता है। तो और कुछ ज़्यादा इसमें है नहीं रिजल्ट को देखने के लिए। अब इसको अगर सिंपल वर्ड में बोलेंगे तो ओके रिजल्ट है in terms of revenue, bad results है in terms of profit. Market का रिएक्शन क्या होगा वो तो मार्केट ही बताएगा आपको। चार्ट के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो चार्ट में अगर आप नोटिस करोगे तो ये वन डे टाइम फ्रेम पे अपने हर्डल जोन 100 और 50 EMA के पास आ चुका है, ठीक है। 580 क्रूशल लेवल रहेगा, 580 के अगर ऊपर निकलता है तो फिर क्या है आपको ये जो गैप है 586 87 तक का वो शूट करता हुआ दिखाई दे सकता है। बट अगर रिवर्स करना है इसको तो ये 580 से ही आइडियल कैंडिडेट है रिवर्सल का, जो कि ये जो पूरा फॉल था उसका 50% रिट्रेसमेंट के पास पहुंच चुका है। अब यहाँ से ही अगर रिवर्स करना चालू किया तो आपका रिवर्स करना चालू किया तो 570 565 तक अप्रोच करता हुआ आपको ये दिखाई दे सकता है, तो वो ध्यान रखिएगा एंड उसी हिसाब से डिसीजन लीजिएगा अपना। एंड इसका इम्पैक्ट फिर Banknifty पे भी आएगा, ऑल्दो इसका वेटेज 10% ही है, बट Banknifty पे भी सेंटिमेंटल इम्पैक्ट, क्योंकि बाकी पी एस यूज़ का भी एक्सपेक्टेशन रहेगा कि इसी हिसाब से आएगा, तो देखते हैं कि कैसा रहता है। हाउएवर जो करंट सिनारियो है ये बहुत नीचे से रैली भी किया है, तो अब देखते हैं कि रैली ये कंटिन्यू होती है या यहाँ से टूटता है। 580 के ऊपर है तो बुलिश बायस रखना है, 580 से रिवर्स कर रहा है तो नेगेटिव बायस ही रखना है इसका। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए।